हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप सब? Welcome to my channel success junction, एक कदम सफलता की ओर। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए Hindi टेस्ट क्रमांक 12। जी हाँ, इससे पहले 11 टेस्ट ऑलरेडी हो चुकी हैं। तो आप Hindi में आपका स्तर क्या है, कितनी आपको Hindi आती है, आप कंपटीशन के लेवल तक पहुँच पाए हैं या नहीं पहुँच पाए हैं, तो अपना स्तर जानने के लिए हमारी चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे। वहाँ पर Hindi एक्सप्रेस के नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो उसमें आपको प्रीवियस जो है 11 जो टेस्ट हो चुकी हैं वो आपको उस प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। तो ये टेस्ट बहुत ही महत्वपूर्ण टेस्ट है, क्योंकि इसमें हम आपको कीवर्ड की सहायता से बताते हैं कि कैसे हमको पर्यायवाची याद करने हैं। तो ये देखने में आपको ये 20 प्रश्न लगेंगे, लेकिन 20 नहीं है ये, कम से कम हम आपको 80 से लेकर के 100 तक पर्यायवाची शब्दों से रूबरू कराएंगे। तो हम आपको बता दें कि मिशन20/20 चल रहा है, यानी कि 20 में से 20 नंबर आपको लेकर के आना है आगामी परीक्षाओं में। तो इस टेस्ट में आपके कितने नंबर आए हैं आप कमेंट में लिख करके हमको बताएंगे टेस्ट के अंत में। तो बिना समय गंवाए आइए चलते हैं Hindi की टेस्ट क्रमांक 12 के प्रश्न नंबर 1 पर। तो प्रश्न नंबर 1 है, मरकत, जवाहर, माणिक, यह किसके पर्यायवाची है? यानी आपको तीन शब्द दिए हैं और आपसे पूछा है कि ये तीनों शब्द किसके पर्यायवाची हैं। ऑप्शन ए है कंचन, ऑप्शन बी है हरिप्रिया, ऑप्शन सी है चंचला और ऑप्शन डी है मणि। तो बताइए कि ये जो तीनों शब्द आपको ऊपर दिए हुए हैं ये किसके पर्यायवाची हैं। तो आइए आंसर देख लेते हैं इसका। इसका आंसर डी, यानी कि ये जो तीनों शब्द आपको ऊपर दिए हुए हैं ये आपके मणि के पर्यायवाची हैं। तो आइए विस्तृत जानकारी लेते हैं इस प्रश्न के बारे में। तो देखिए, मणि शब्द के पर्यायवाची मरकत, जवाहर, माणिक हैं, जबकि कंचन शब्द जो है ना वह सुवर्ण, सोना और स्वर्ण का पर्यायवाची है। तो हम इसको याद कैसे करेंगे? तो देखिए, मरकत का अर्थ होता है कि मणि पाने के लिए जो, जैसे आपने नागिन वाला सीरियल देखा है, तो नागिन वाले सीरियल में क्या होता है, वो मणि पाने के लिए मारकाट मचा देती है। तो वहाँ से आप याद कर सकते हैं मरकट, यानी कि मरकत जो है वो आपका मणि का पर्यायवाची है। जवाहरलाल नेहरू जब कोई अपना कुर्ता पहनते थे तो गुलाब के साथ में उनके बगल में एक मणि जैसा कुछ लगा रहता था, मतलब कोई बटन टाइप की ऐसा लगी रहती थी। तो आपको वहाँ से याद करना है कि जवाहरलाल नेहरू के जेब में गुलाब के बगल में एक मणि लगी हुई है। तो वहाँ से भी आपको याद हो जाएगा कि मणि का पर्यायवाची क्या है, आपका जवाहर भी है। और माणिक तो आपको आता ही है, माणिक मणि माणिक क्या बोलते ही रहते हैं, तो माणिक जो है वो भी आपका मणि का पर्यायवाची है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा मणि के सारे पर्यायवाची। तो चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर 2 आपके सामने आ रहा है, देखिए, वटोली का पर्यायवाची क्या है? पहली बार आप ये शब्द सुन रहे होंगे, वटोली शब्द। तो वटोली का पर्यायवाची क्या है आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए है यात्री, ऑप्शन बी है रात्रि, ऑप्शन सी है सहयात्री और ऑप्शन डी है पथ। तो बताइए क्या होगा इसका आंसर। तो आइए देख लेते हैं, इसका आंसर है ए, यानी कि वटोली का पर्यायवाची होता है यात्री। तो आइए जानते हैं इसके बारे में अतिरिक्त जानकारी। तो देखिए, समान अर्थ व्यक्त करने वाले शब्दों को पर्यायवाची कहते हैं। हो सकता है आपसे कभी भी पर्यायवाची के जो है परिभाषा कोई भी पूछ ले आपसे, ठीक है ना, तो आप बता सकते हैं कि जो समान अर्थ व्यक्त करते हैं उन शब्दों को हम पर्यायवाची कहते हैं। वटोली शब्द का पर्यायवाची यात्री होता है और रात का पर्यायवाची रात्रि होता है। तो याद कैसे करेंगे? तो देखिए वटोली से आपको एक साउंड निकल रहा होगा, वटोही, वटोही। तो वटोही कौन होता है कि जो अपनी वाट पर जाता रहता है, यानी अपनी वाट पर निकला रहता है, सुबह सुबह या शाम को अपनी यात्रा पर निकला रहता है, तो उसे हम बटोही कहते हैं। तो वहाँ से हम याद कर लेंगे कि वटोली जो शब्द है वो यात्री के लिए प्रयोग में लाया जाता है। तो चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो प्रश्न नंबर तीन आपके सामने आ रहा है। महत्वपूर्ण प्रश्नों की ये सीरीज चल रही है। आपके कितने नंबर आए हैं आप अंत में हमको जरूर बताइएगा। सारे के सारे पर्यायवाची हम आपको इस कीवर्ड की सहायता से याद करा देंगे। तो प्रश्न नंबर तीन आपके सामने आ रहा है कि पवन का पर्यायवाची कौन सा नहीं है। पवन शब्द आप जानते हैं, पवन माने हवा होता है, तो पवन का पर्यायवाची कौन सा नहीं है आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए है प्रकंपन, ऑप्शन बी है प्रभंजन, ऑप्शन सी है वात और ऑप्शन डी है सप्तशिला। तो बताइए कि पवन का पर्यायवाची कौन सा नहीं है। तो आइए देख लेते हैं इसका आंसर। इसका आंसर है डी, यानी कि जो सप्तशिला शब्द है वो पवन का पर्यायवाची नहीं है। तो आइए अन्य पर्यायवाची के बारे में जानकारी ले लेते हैं इस प्रश्न के बारे में। तो देखिए जो आपका सप्तशिला शब्द है ये जो है तांबुल का पर्यायवाची है। तो तांबुल का अर्थ यहाँ पर है पान, यानी पान का पर्यायवाची सप्तशिला है। हमने आपको ट्रिक से याद कराया था, आपको अगर याद हो कि मान लीजिए कि जो पान है वो बहुत ऊंचाई पर लगे हुए हैं, आप वहाँ पर नहीं पहुँच पा रहे हैं, तो आप क्या करेंगे, पत्थर रखना स्टार्ट कर देंगे। और पत्थर को क्या कहते हैं, शिला। तो आपने सात पत्थर रख दिए, यानी कि आपने सप्तशिला रख दी। तो इस तरह से हम याद कर सकते हैं सप्तशिला का तात्पर्य पान भी होता है। तो हमने आपको कीवर्ड की सहायता से पिछले जो क्लास चली हैं उन सब में हमने आपको पर्यायवाची याद कराए हैं, यानी कि हमने तीस मिनट के वीडियो में आपको सौ पर्यायवाची शब्दों से रूबरू करा दिया था। अब अच्छी तरह से आपको वो शब्द याद हो गए थे। तो देखिए पवन के बारे में बात करते हैं। तो पवन के पर्यायवाची इस प्रकार हैं: प्रकंपन, वायु, हवा, नभ प्राण और प्रभंजन। ये जो है आपके पर्यायवाची हैं किसके, पवन के। तो प्रकंपन हम कैसे याद कर सकते हैं कि मान लीजिए बहुत तेज हवा चल रही है और कोई पतला लड़ मतलब जो कमज़ोर है, पतला है लड़का, वो खड़ा हुआ है, हवा तेज से आई तो एकदम उसको कपा देगी, पूरा पूरी तरह से हिला देगी। उसको क्या किया उसने, प्रकंपन कर दिया, यानी पूरी तरह से कपा दिया। तो यहाँ से आप याद कर सकते हैं वायु आपको पता ही है, हवा भी आपको पता है, नभ प्राण, अगर नभचर में जो भी प्राणी है, जो भी नभचर का अर्थ होता है जो पृथ्वी पर निवास करते हैं, तो उनकी प्राणवायु क्या है, हवा है। अगर हवा उनको नहीं मिलेगी नभचरों को तो वो जिंदा नहीं रह पाएंगे। तो आप नभचर से याद कर सकते हैं कि नव नभ प्राण जो है वो भी हवा का पर्यायवाची होता है। प्रभंजन का अर्थ यही है, जब गरम गरम हवा चलती है और आप खड़े हुए हैं, यानी लू जब चल रही है और आप खड़े हुए हैं और तेज लू आई तो आपको एकदम भूंज के रख देगी। तो वहाँ से आप याद कर सकते हैं प्रभंजन, यानी प्रभंजन का अर्थ है कि भूंज कर रख देना, ठीक है। ये कीवर्ड है, आप इसको दिल पे मत लीजिएगा। तो कीवर्ड की सहायता से हम अपने पर्यायवाची को याद करना, हमको कुल मिलाकर के हमारा ये मुख्य उद्देश्य है कि हमको पर्यायवाची अच्छी तरह से याद होनी चाहिए। क्योंकि देखिए आप जब परीक्षा भवन में बैठे रहते हैं तो आपके ऊपर एक अलग से प्रेशर रहता है, तो आपके ऊपर से जो है पर्यायवाची का प्रेशर ना रहे, लोकोक्ति मुहावरे का प्रेशर ना रहे, Hindi का प्रेशर तो बिल्कुल रहेगा नहीं, इसका हम पूरा का पूरा प्रयास करेंगे आपके लिए, ठीक है। Success Junction इसीलिए आपके साथ में है कि आपके ऊपर किसी भी विषय का प्रेशर ना रहे जब आप परीक्षा भवन में बैठे हों, इसलिए हम आपको कीवर्ड की सहायता से याद कराते हैं। कुछ नहीं याद होगा लेकिन आपको कीवर्ड जरूर स्ट्राइक कर जाएगा जब प्रश्न आपके सामने आएगा और आप बिल्कुल सही आंसर लगा करके आएंगे। तो चलते हैं प्रश्न नंबर चार की तरफ। तो प्रश्न नंबर चार क्या है, आइए देखते हैं। देखिए प्रश्न नंबर चार है, ईख का पर्यायवाची कौन सा है? ईख का अर्थ आप जानते हैं गन्ना होता है, तो ईख का पर्यायवाची कौन सा आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए है मलय, ऑप्शन बी है रसद, ऑप्शन सी है केतकी और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए क्या होगा ईख का पर्यायवाची? तो आइए देख लेते हैं। इसका आंसर है बी, यानी कि जो रसद शब्द है वो आपका ईख का पर्यायवाची है। तो ईख के अन्य पर्यायवाची क्या क्या हो सकते हैं, आइए हम देख लेते हैं। तो देखिए ईख का पर्यायवाची रसद होता है। ईख के अन्य पर्यायवाची हैं गन्ना, रसाल, रसडंड, पैड़ी आदि। तो ये आपके क्या है, ईख के पर्यायवाची हैं। तो याद हम कैसे करेंगे कि ईख का पर्यायवाची रसद होता है, तो ऐसे याद कर लीजिए, ईख एक जो है रसडंड है। पहली बात तो याद कर लो रसडंड, यानी कि जिस डंडे में रस भरा हुआ है वो आपका रसडंड होता है। आपने कोई गलती कर दी, आप गए थे किसी दूसरे के आपने खेत में से जो है गन्ना तोड़ लिया, तो वो क्या करेगा, उसी गन्ने को छुड़ा करके आप में दो रसडंड रसीद कर देगा, ठीक है। तो रसीद से याद कर लीजिए, रसद शब्द जो है वो गन्ने का पर्यायवाची होता है और रसडंड आपको पता ही है गन्ने का पर्यायवाची है। रसाल यानी कि उस डंडे में जो है एकदम रस से बिल्कुल भरा हुआ है तो रसाल हो गया। रसाल आपका आम का पर्यायवाची होता है, लेकिन आपको ऑप्शन में यहाँ आम नहीं दिया हुआ है। जब भी रसाल शब्द आएगा तो आम या गन्ने में से कोई एक ही आपको देखने को मिलेगा, गन्ना आपको याद हो ही जाएगा। तो चलते हैं प्रश्न नंबर पाँच की तरफ। प्रश्न नंबर पाँच आपके सामने आ रहा है। तो देखिए कल्प वृक्ष का पर्यायवाची कौन सा है इनमें से आपसे ये पूछा गया है। ऑप्शन ए है मंदार, ऑप्शन बी है केतकी, ऑप्शन सी है चमेली और ऑप्शन डी है कुसुमकली। तो बताइए कि क्या होगा सही आंसर आपका कल्प वृक्ष का पर्यायवाची। तो इसका आंसर है ए। आइए देखते हैं, यानी कि मंदार शब्द जो है वो आपका कल्प वृक्ष का सही पर्यायवाची है। तो आइए और जानकारी ले लेते हैं इस प्रश्न के बारे में। तो देखिए कल्प वृक्ष का पर्यायवाची मंदार होता है। इसके अन्य पर्यायवाची हैं सुरतरु, हरिचंदन, पारिजात, देववृक्ष। ये आपके कल्प वृक्ष के पर्यायवाची हैं। तो देखिए आप याद कैसे करेंगे, तो जो देवताओं का तरु होता है, जैसे देवता उस वृक्ष के सामने जाएंगे कल्प वृक्ष के सामने, और देवताओं ने कहा कि मुझे रसगुल्ले चाहिए खाने के लिए, मन ही मन में कल्प कल्प वृक्ष मतलब कल्पना कर ली उन्होंने और उस वृक्ष वृक्ष ने जो है आपके सामने रसगुल्ले ला करके रख दिए। तो देवताओं के पास ही ऐसा पेड़ होगा, किसी मनुष्य के पास तो ऐसा पेड़ नहीं होगा। पारिजात वृक्ष के बारे में आप जानते ही हैं, पारिजात एक ऐसा जादुई वृक्ष है जो आपकी मन की इच्छाओं को पूरा कर देता है, तो वहाँ से भी आप कह सकते हैं। देव वृक्ष हमने आपको बता दिया देवताओं का वृक्ष होता है। हरिचंदन यानी कि हरि जो है वो उसी चंदन का प्रयोग करते हैं, किसका, आपके कल्प वृक्ष के चंदन का प्रयोग करते हैं चंदन लगाने के लिए। तो यहाँ से आप याद कर सकते हैं, ठीक है। तो प्रश्न नंबर छः की तरफ चलते हैं। प्रश्न नंबर छः आपके सामने आ रहा है, आइए देखते हैं।
तो प्रश्न नंबर छः देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये और आपको थोड़ा कंफ्यूज भी किया जा सकता है इसमें। तो देखिए क्या दिया हुआ है, किस समूह के सभी शब्द पर्यायवाची नहीं हैं, यानी कि ऐसा इसमें एक समूह होगा जिसके सभी शब्द पर्यायवाची नहीं होंगे, उनमें से एक शब्द अलग होगा और तीन बिल्कुल सही पर्यायवाची होंगे। तो आइए देखते हैं। ऑप्शन ए है भोर, प्रातः, प्रभात, उषा। ऑप्शन बी है चमू, पलटन, सैन्य, हंस। ऑप्शन सी है पादप, अगम, विटप, गाछ। ऑप्शन डी है आभा, छवि, प्रभा और कांति। तो बताइए ऐसा कौन सा समूह है जिसके सभी शब्द पर्यायवाची सही नहीं है? तो आइए देखते हैं। इसका आंसर है बी, यानी कि चमू, पलटन, सैन्य और हंस, ये इसमें से एक अलग है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि अलग कौन सा है। जो हंस शब्द है वो अलग है, बाकी चमू, पलटन और सैन्य एक ही शब्द के पर्यायवाची होते हैं, यानी कि सेना के पर्यायवाची होते हैं चमू, पलटन, सैन्य और हंस। तो आइए अतिरिक्त जानकारी लेते हैं इस प्रश्न के बारे में। तो देखिए, दिए गए समूह में बी समूह जो है वो पलटन, सैन्य, चमू, यह सभी सेना के पर्यायवाची हैं, जबकि हंस शब्द अलग है। तो हंस किसका पर्यायवाची है? तो हंस के पर्यायवाची निम्नलिखित हैं। तो मराल, सरस्वती वाहन, मुक्त भुक, कलकंठ, मान शौक, ये सभी क्या हैं आपके? हंस के पर्यायवाची हैं। तो देखिए सरस्वती जी किस पे निवास करती हैं? हंस पे। हम उनको हंस वाहिनी कहते हैं ना। तो सरस्वती जी का वाहन क्या हो गया आपका? हंस हो गया। मुक्त भुक, जब वो उड़ता है तो एकदम मुक्त होकर के उड़ता है, सारी परेशानियों को भुला करके, यानी इतनी स्पीड में उड़ता है तो उड़ता चला जाता है, तो वहाँ पर आप कह सकते हैं मुक्त भुक, यानी कि सारी परेशानियों को भुला करके। कलकंठ, उसका कंठ जो है वो बहुत ही मीठा है, लंबा। देखिए सारस और का कंठ जो होता है कितना लंबा सा होता है, तो कलकंठ मतलब एक लंबा कंठ जिसके पास में है वो आपका सारस है, यानी कि मराल है। मराल आपका ये तो बहुत फेमस पर्यायवाची है कि मराल जो है वो आपका हंस का पर्यायवाची होता है। मराल का एक तात्पर्य मोती होता है, तो मोतियों को खाने वाला जो है वो आपका कौन है? हंस है। तो इस तरह से हम याद कर सकते हैं। मान शौक, मान शौक का अर्थ है उसको किसका शौक रहता है? बहुत सम्मान चाहिए उसको, मान और सम्मान चाहिए, यानी कि जो आपका हंस है वो केवल मोती ही खाएगा और कुछ खाएगा नहीं, यानी कि उसका एकदम अपना एकदम शौक है, उसके एक शौक है। तो इस तरह से वो आप याद कर सकते हैं कि मान शौक जो है वो आपका हंस का पर्यायवाची होता है। ठीक है, तो चलते हैं अगली के अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने आ रहा है प्रश्न नंबर सात। तो प्रश्न नंबर सात क्या है? एकांत का पर्यायवाची है। आपको ये बताना है कि एकांत शब्द का पर्यायवाची इनमें से कौन सा है। ऑप्शन ए है विजन, ऑप्शन बी है विभूति, ऑप्शन सी है उन्नत और ऑप्शन डी है तेज। तो बताइए कि एकांत का पर्यायवाची कौन सा है। अभी तक आपको बहुत सरल सरल पर्यायवाची परीक्षाओं में देखने को मिलते थे, लेकिन अब आपको सिंपल पर्यायवाची नहीं मिलने वाले हैं परीक्षाओं में। कुछ अलग तरह के पर्यायवाची आएंगे, जैसे कि आप देख लीजिए यहाँ पर एकांत, एकांत शब्द के पर्यायवाची इनमें से कौन सा है। देखिए आइए देखते हैं इसका आंसर।
आंसर इसका ए, यानी कि जो विजन शब्द है वो आपका एकांत का पर्यायवाची है। तो आइए हम पढ़ लेते हैं पूरी जानकारी, जिससे अगर विजन शब्द आपको कहीं लिखने को भी मिल जाए तो आप उसके बहुत सारे पर्यायवाची लिख करके आए। देखिए, एकांत शब्द का पर्यायवाची विजन, सुनसान, सूना, निर्जन, शून्य आदि होते हैं, जबकि तेज का पर्यायवाची तीव्र, द्रुत और क्षिप्र है। देखिए, हम अगर चाहते तो ऑप्शन में इनमें से कोई रख देते, सूना रख देते तो आप तुरंत पकड़ लेते, एकांत शब्द का तात्पर्य है सूना। लेकिन हमने जानबूझ करके सूना नहीं रखा, क्योंकि ऐसे ही प्रश्न अब आपको परीक्षाओं में मिलने वाले हैं। तो आप ये मानिए कि यहाँ एक बार गलत हो जाए चलेगा, परीक्षा में आपसे गलत नहीं होना चाहिए। अगर आपने Success Junction को सब्सक्राइब कर लिया है तो परीक्षा में आपसे प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए, यहाँ गलत हो जाए चलेगा, ठीक है। तो हम इस तरह से आपको कीवर्ड की सहायता से याद करा देंगे। अगर आप Success Junction पर बने रहेंगे तो आपका एक भी प्रश्न जो है परीक्षा में गलत नहीं होने वाला है। जो हमारा मिशन है ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी, यानी कि बीस में से हमें बीस नंबर चाहिए Hindi में। तो देखिए, तो ये आपका समझ में आ गया। पर्यायवाची जो है विजन होता है, सुनसान होता है, इसके बहुत सिंपल पर्यायवाची हैं। सूना होता है, निर्जन होता है, शून्य होता है, तो ये सब आप याद कर सकते हैं। इसके लिए ट्रिक बनाने की क्या जरूरत है, ये सब तो आप बड़े आसानी से याद कर सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके सामने आ रहा है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए, खल शब्द का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? ठीक है, खल शब्द का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? ऑप्शन ए है दुष्ट, ऑप्शन बी है अधम, ऑप्शन सी है उन्मेष और ऑप्शन डी है पामर। तो बताइए कि खल का पर्यायवाची कौन सा नहीं है। आप नहीं शब्द पर जरूर गौर कीजिएगा, नहीं तो आपका क्वेश्चन गलत हो सकता है। आइए देखते हैं, इसका आंसर है सी, यानी कि जो उन्मेष शब्द है वो उन्मेष शब्द आपका खल का पर्यायवाची नहीं है। तो खल का पर्यायवाची और कौन-कौन से हो सकते हैं, आइए हम आपको बताते हैं। इसके आंसर की तरफ चलते हैं। आंसर इसका सी, डिस्क्रिप्टिव। आइए हम देख लेते हैं। देखिए, उन्मेष जो है ना वो आपका उन्नति का पर्यायवाची है। पहली बात आपकी क्लियर हुई कि उन्मेष शब्द जो है वो आपका उन्नति का पर्यायवाची है। और खल के अन्य पर्यायवाची हैं दुष्ट, अधम, पामर, नीच, सठ, दुर्जन और कुटिल। ये आपके दुष्ट के पर्यायवाची हैं। तो अधम का अर्थ आप जानते ही हैं, जो किसी की भी बात नहीं माने, धर्म की बात पर तो चलता ही नहीं है। तो धर्म के आगे क्या लगा दिया हमने, आ लगा दिया। तो अधर्म जो है या फिर अधम जो है, वहाँ से आप तात्पर्य लगा सकते हैं कि खल व्यक्ति जो होता है अधर्मी होता है। पामर यानी कि बिल्कुल पैरों में ही पड़ा रहेगा, कोई उसकी इज्जत करता ही नहीं है। अगर कोई खल व्यक्ति दुष्ट व्यक्ति है तो कोई उसकी इज्जत नहीं करेगा। हमेशा लोग चाहेंगे अबे तू हमारे पाँव में डला रहे, मुझे पता है कितना तू खल दुष्ट, ऐसा आप कह सकते हैं, याद कर सकते हैं, ठीक है। तो पामर का अर्थ होता है जो बिल्कुल पैरों में डला रहे, यानी कि खल, ठीक है। उसके बाद चलते हैं नीच, तो आपको पता ही है जो नीच व्यक्ति होता है वो दुष्ट होगा ही। सठ होता है, दुर्जन होता है और कुटिल होता है। तो ये आप याद कर सकते हैं। जो दुष्ट, दुर्जन का अर्थ होता है जो दुष्ट जन, यानी कि जो दुष्ट व्यक्ति है उसको आप खल भी कह सकते हैं, ठीक है। और कुटिल का अर्थ होता है कि आ, जैसे कि कोई व्यक्ति बहुत ही किसी की एक दूसरे से लगातार मतलब करता रहता है, शिकायत करता रहता है, उसे हम क्या कहते हैं, कुटिल व्यक्ति कहते रहते हैं। तो एक तरह से वो भी आपका दुष्ट का पर्यायवाची होता है, यानी कि एक तरह से वो भी आपका खल का पर्यायवाची होता है। तो चलते हैं प्रश्न नंबर नौ की तरफ। तो देखिए प्रश्न नंबर नौ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके सामने। देखिए, दीप का पर्यायवाची इनमें से कौन सा नहीं है? दीप जले, आपको पता होगा जो जलने वाला दीप है हम उसकी बात कर रहे हैं, तो उस दीप का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? ऑप्शन ए है दीपक, ऑप्शन बी है प्रदीप, ऑप्शन सी है दीपा और ऑप्शन डी है ज्योति स्तंभ। तो बताइए कौन सा आपका दीप का पर्यायवाची नहीं है? आइए देख लेते हैं इसका आंसर। आंसर है सी, यानी कि जो दीपा शब्द है वो आपका दीप का पर्यायवाची नहीं है। देखिए मिलते जुलते इसीलिए आपको शब्द दिए गए हैं कि आप कंफ्यूज हो जाएं और गलत आंसर लगा करके आएँ। लेकिन अगर आप Success Junction के साथ बने रहेंगे तो आप गलत आंसर लगा कर ही नहीं आएंगे। हम आपसे ये बात बार बार कह रहे हैं। तो आप अगर अपने किसी दोस्त को भी चाहते हैं कि वो भी गलत आंसर ना लगा करके आए, उसके भी अच्छे अंक आएँ, तो उसको भी बताइए कि कुछ अलग चाहिए, तो Success Junction पर आइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दीप का पर्यायवाची प्रदीप, ज्योति स्तंभ और दिया होता है, जबकि दीपा शब्द जो है ना वो आपका दीप का पर्यायवाची नहीं है। तो देखिए याद कैसे करेंगे हम। प्रदीप यानी कि चारों तरफ जो उजाला फैला दे वो आपका प्रदीप होता है। अच्छे अच्छा दीपक जो होता है वो चारों तरफ उजाला फैला देता है, ठीक है। ज्योति स्तंभ, तो देखिए अगर आप दीपक को जलाएंगे तो उसमें ज्योति एकदम स्तंभ के रूप में ऊपर जलती रहती है। ऐसा तो नहीं है कि एकदम बहुत एकदम कम हो जाए या एकदम भभक के एकदम जल उठे। अगर आप दीपक जलाएंगे, देखिए हम दीपक की बात कर रहे हैं, अगर आप तेल का दीपक जलाएंगे तो उसमें एक स्तंभ की भांति जो है आपकी ज्योति निकलती रहती है, तो आप वहाँ से याद कर सकते हैं ज्योति स्तंभ, ठीक है। और दिया तो आप जानते ही दीपावली आने वाली है, तो आप दिया जलाएंगे तो वहाँ से भी आप याद कर सकते हैं, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको यह प्रश्न समझ में आ गया होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो प्रश्न नंबर दस आपके सामने आ रहा है, अच्छी का पर्यायवाची क्या है? अच्छी, तो अच्छी का पर्यायवाची आपसे पूछा है। ऑप्शन ए है विकल, ऑप्शन बी है वाटिका, ऑप्शन सी है नेकी और ऑप्शन डी है लोचन। तो बताइए क्या होगा अच्छी का पर्यायवाची, ठीक है। तो ये पर्यायवाची थोड़े अलग से हमने लिए हैं जिससे कि आपको परेशानी ना हो परीक्षाओं में। आइए देखते हैं इसका आंसर। इसका आंसर है डी, यानी कि लोचन शब्द का पर्यायवाची जो है अच्छी होता है। अच्छी का पर्यायवाची आपका लोचन, लोचन शब्द है। तो देखिए हम अगर चाहते हैं यहाँ पर नयन भी लिख सकते थे, ठीक है, चक्षु भी लिख सकते थे, लेकिन अच्छी आपको एक नया शब्द मिलेगा और यही शब्द आपकी परीक्षाओं में आपसे पूछा जाएगा। इसलिए आप याद रखिए कि जो अच्छी का पर्यायवाची आपका लोचन शब्द है। तो आइए अतिरिक्त जानकारी जानते हैं इस प्रश्न के बारे में। तो देखिए अच्छी का पर्यायवाची लोचन, आंख, नेत्र, चक्षु, नयन होता है, जबकि वाटिका शब्द जो है ना वो आपका उपवन का पर्यायवाची है। आपको अच्छे से पता है और हमको ज़रूरत भी नहीं है आपको ये नेत्र, नयन, लोचन ये शब्द याद कराने की, ये सब तो आपने अच्छी तरह से याद कर लिए होंगे, ठीक है। तो जो नया शब्द आपको मिला था वो है आपका अच्छी। तो आगे से याद रखेंगे आप, जो हाई स्कूल और इंटर के विद्यार्थी हैं, जब आप लिख करके आएंगे तो आप ये अच्छी शब्द जरूर लिख करके आना। अगर आपको नेत्र, नयन, लोचन लिखना है तो इसके पर्यायवाची मिले तो आप अच्छी शब्द जरूर लिख करके आना, ये आपको बनाएगा दूसरों से अलग। तो चलते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह की तरफ।
प्रश्न नंबर ग्यारह आपके सामने आ रहा है, आइए देखते हैं। आभरण का पर्यायवाची है, इनमें से कौन सा एक शब्द आभरण का पर्यायवाची है? ऑप्शन ए है अलंकार, ऑप्शन बी है रसाल, ऑप्शन सी है वलय और ऑप्शन डी है आभूषण। तो बताइए आभरण का पर्यायवाची कौन सा है? आइए देखते हैं। आंसर इसका सी, यानी कि वलय शब्द जो है वो आभरण का पर्यायवाची है। तो देखिए आभरण से आपको एक साउंड आ रहा है कि आभरण यानी कि पूरा भरपूर, यानी कि आप कोई खाना खा लें तो मतलब पूरा खाना खा लें पेट भर के, तो आप ये कहते हैं आभरण, यानी कि मेरा एकदम मन तृप्त हो गया है। तो अब ऐसे ही आप ध्यान रखिए वलय का अर्थ क्या होता है? एक गोल चक्कर, एक गोल चक्कर को हम वलय कहते हैं। तो मान लीजिए एक गोल चक्कर है, वो गोल चक्कर पूरी तरह से भरा हुआ है, तो वही आपका क्या होता है? आभरण, यानी कि आभरण का एक पर्यायवाची वलय होता है। आइए देखते हैं। देखिए आभरण का पर्यायवाची वलय होता है, जबकि आभूषण के पर्यायवाची हैं गहना, जेवर, भूषण और अलंकार, ये आपके आभूषण के पर्यायवाची होते हैं। ठीक है, तो आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए, Hindi Hindi के बारे में आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अभी हम ऐसे टॉपिक को लेकर के चल रहे हैं जिनके माध्यम से आप इकट्ठे अंक प्राप्त कर सकते हैं। यानी कि ये जो अगर पर्यायवाची आप किसी भी परीक्षा में देखेंगे, पर्यायवाची कम से कम तीन से चार पर्यायवाची आते हैं, ठीक है, तीन से चार लोकोक्ति मुहावरे आते हैं, तो यहाँ से आप इकट्ठे अंक प्राप्त कर सकते हैं, चार से पाँच अंक प्राप्त कर सकते हैं। आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा। इसके बाद हम रस छंद अलंकार भी लेकर के आएंगे, वो भी हम आपको ट्रिक के माध्यम से यानी कि कीवर्ड के माध्यम से याद कराएंगे। बिल्कुल आप निश्चिंत होकर के जो हम आपको अभी करा रहे हैं उसके ऊपर फोकस कीजिए और दोस्तों को भी बताइए कि ट्रिक के माध्यम से आपको Hindi पढ़नी है, इंग्लिश पढ़नी है, विज्ञान पढ़ना है, जीके साइंस पढ़नी है, तो जो भी आपको पढ़ना है तो Success Junction पर सारी चीज़ें आपको याद कराई जाएंगी विशेष कीवर्ड की सहायता से। तो चलते हैं प्रश्न नंबर बारह की तरफ। प्रश्न नंबर बारह है, निपुण का पर्यायवाची है। ऑप्शन ए है दक्ष, ऑप्शन बी है अक्ष, ऑप्शन सी है अंक और ऑप्शन डी है अरि। तो बताइए क्या होगा निपुण का पर्यायवाची? तो आइए देखते हैं इसका आंसर। इसका आंसर है ए, यानी कि जो दक्ष शब्द है वो निपुण का पर्यायवाची है। तो हम इसको याद कैसे करेंगे, पहले आपको डिस्क्रिप्टिव बता देते हैं। तो देखिए ये आ रहा है डिस्क्रिप्टिव का। निपुण का पर्यायवाची दक्ष, निष्पात, पारंगत, होशियार, चतुर, कुशल और प्रवीण होता है। ठीक है, इतने सारे आपके आपको जो है पर्यायवाची मिल गए निपुण के। जबकि अंक के पर्यायवाची हैं संख्या, चिन्ह, अध्याय, यानी जो अंक होता है ना, कहते हैं प्रथम अंक, ठीक है, तो नाटक का पहला अंक आपके सामने आ रहा है, यानी कि वो आपका अध्याय होता है। ठीक है, पर्यायवाची आपके जो हैं संख्या, चिन्ह और अध्याय। और अक्ष के पर्यायवाची हमने आपको बता ही दिया, आंख होता है, अक्ष का एक अर्थ सर्प भी होता है, ज्ञान भी होता है, मंडल होता है, रथ, धुरी और पहिया भी आपका अक्ष का पर्यायवाची होता है। कहते नहीं कि अक्ष पर घूमने वाला पहिया, तो वहाँ से आप याद कर सकते हैं कि जो रथ की धुरी होती है वो भी आपकी अक्ष होती है। तो बाकी आपको याद करें, जैसे दक्ष शब्द जो है तो निपुण का अर्थ दक्ष होता है। जैसे कि गुरु द्रोणाचार्य ने अर्जुन से कहा कि अब तुम सारी विद्याओं में पारंगत हो गए हो, अब हम अब हमने तुमको बिल्कुल दक्ष कर दिया है, यानी कि पारंगत और दक्ष जो है वो आपका निपुण शब्द से पर्यायवाची है। यानी कि निपुण का अर्थ होता है दक्ष और पारंगत दोनों। ठीक है, निष्पात यानी कि अब तुम्हें कोई कमी नहीं रहेगी, तुम एकदम पवित्र, एकदम मतलब पूरी तरह से आप विद्याओं से भर चुके हो। निष्पात आपको बिल्कुल निश्चिंत होकर के आप जाइए, आपको हमने बिल्कुल दक्ष कर दिया है। यह शब्द गुरु द्रोणाचार्य ने अर्जुन से कहे थे। ठीक है, तो यहाँ से आप याद कर सकते हैं। तो चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो प्रश्न नंबर तेरह आपके सामने आ रहा है, आइए देखते हैं। देखिए, परिवर्तन का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? ऑप्शन ए है हेरफेर, ऑप्शन बी है बदलाव, ऑप्शन सी है तब्दीली और ऑप्शन डी है रुद्राणी। तो बताइए परिवर्तन का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो आइए देखते हैं इसका आंसर। आंसर है डी, यानी कि रुद्राणी शब्द जो है वो परिवर्तन का पर्यायवाची नहीं है, बाकी सारे शब्द जो हैं वो आपके परिवर्तन के पर्यायवाची हैं। आइए देखते हैं। रुद्राणी जो है ना वो पार्वती का पर्यायवाची है। परिवर्तन के पर्यायवाची हैं हेरफेर, बदलाव, तब्दीली आदि। तो ये आप याद कर सकते हैं, किसी की हेरफेर कर दी तो आपने क्या किया, उसकी चीज़ों को परिवर्तित कर दिया, ठीक है, अदला बदली कर दिया, यानी कि उसकी जगह पर अपनी चीज़ रख दी, अपनी जगह पर उसकी चीज़ रख दी, तो ये भी आपने क्या किया, परिवर्तन ही तो किया। तब्दीली, यह भी तब्दीली एक उर्दू शब्द है, परिवर्तन का ही शब्द होता है तब्दीली। प्रश्न नंबर चौदह की तरफ चलते हैं। प्रश्न नंबर चौदह आपके सामने आ रहा है, आइए देखते हैं। कोयल का पर्यायवाची कौन सा है, आपसे ये पूछा गया है। ऑप्शन ए है प्रभा, ऑप्शन बी है अधम, ऑप्शन सी है श्यामा, ऑप्शन डी है शिवा। तो बताइए कि कोयल का पर्यायवाची इनमें से कौन सा है। आइए देखते हैं इसका आंसर। इसका आंसर है सी, यानी कि जो श्यामा शब्द है वो कोयल का पर्यायवाची है। तो हम इसको याद कैसे करेंगे, तो पहले डिस्क्रिप्टिव जानकारी जान लेते हैं इस प्रश्न के बारे में। तो देखिए, कोयल का सही पर्यायवाची श्यामा है। कोयल के अन्य पर्यायवाची कौन कौन से हैं, तो पिक है, कोकिला है, मदन सलाका है, कलघोष है, वसंत दूत है। ये आपके कोयल के पर्यायवाची हैं। तो याद हम कैसे करेंगे, तो देखिए श्यामा का अर्थ है काला, यानी कि कोयल जो होती है वो काले रंग की होती है। कौए के लिए श्यामा कभी प्रयोग में नहीं होगा, आप इस बात पर ध्यान दीजिएगा। कौए के लिए काक शब्द प्रयोग में होता है, श्यामा हमेशा और हमेशा आपका कोयल के लिए ही प्रयुक्त होता है। पिक यानी कि कोयल बड़ा बड़ी मधुर बोल रही, तो आप क्या सोचेंगे, सबके पास सेल्फी वाला फ़ोन होता है, एक पिक ले लेते हैं क्योंकि कोयल बहुत मधुर बोल रही है, तो आप पिक लेंगे, कोयल को कोयल को बैकग्राउंड में रख करके आप पिक लेंगे, तो वहाँ से याद कर सकते हैं पिक शब्द जो है वो आपका कोयल का पर्यायवाची है। कोकिला तो आप जानते ही हैं, एक कोई सीरियल भी आता है उसमें भी कोकिला बेन है ना, तो वहाँ से भी आप याद कर सकते हैं। हालांकि वो मधुर नहीं बोलती हैं, लेकिन फिर भी आप याद कर सकते हैं कि कोयल का एक पर्यायवाची कोकिला भी होता है, ठीक है। मदन सलाका यानी कि ये भी आपका कोयल का पर्यायवाची होता है। कल घोष यानी कि इतने अच्छे उसमें से घोष निकलते हैं, इतने अच्छे उसमें से स्वर निकलते हैं कि जो आपके कानों में जो है मिश्री सी घुल जाती है, तो वहाँ से आप याद कर सकते हैं कि कल घोष। वसंत दूत, जब वसंत आता है, वसंत ऋतु जब आती है तो कोयल आपको चारों तरफ बोल बोलने लगती है, तो वहाँ से आप तात्पर्य लगा सकते हैं कि अब वसंत आने वाला है, यानी कि वसंत आने वाला है, इसकी सूचना कौन देता है, वसंत दूत, अर्थात कोयल इसकी सूचना आपको देती है। ठीक है, उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। तो चलते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह की तरफ। प्रश्न नंबर पंद्रह आपके सामने आ रहा है, आइए देखते हैं। चमक का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? ऑप्शन ए है मलय, ऑप्शन बी है प्रभा, ऑप्शन सी है ज्योति, ऑप्शन डी है आभा। तो बताइए कि चमक का पर्यायवाची इनमें से कौन सा नहीं है। तो आइए देखते हैं इसका आंसर। इसका आंसर है ए, यानी कि जो मलय शब्द है वो चमक का पर्यायवाची नहीं है। तो मलय किसका पर्यायवाची है, आइए जान लेते हैं।
मलय जो है ना वो चंदन का पर्यायवाची होता है। और चमक के अन्य पर्यायवाची कौन से हैं? ज्योति, दीप्ति, कांति, शोभा, छवि, आभा, ओज और प्रकाश। ये आपके क्या हैं? चमक के पर्यायवाची। याद कैसे करेंगे? तो ज्योति तो आपको पता ही है, ज्योति जलने लगती है तो चारों तरफ चमक हो जाती है, वहाँ से आप याद कर सकते हैं। दीप्ति का भी सेम अर्थ होता है, ठीक है। कांति, कांति से कैसे, मान लीजिए किसी के चेहरे पर एकदम फेयर एंड लवली लगा करके आ गया वो एकदम, या फेयर हैंडसम कुछ भी लगा करके आ गया, एकदम चमक निकल रही है उसके चेहरे से, तो आप क्या कहेंगे? वाह क्या कांति है, यानी कि कांति शब्द का यूज चमक के लिए होता है। शोभा, उसकी शोभा एकदम निराली है, सब लोग खड़े हैं लेकिन वो तो अलग ही दिख रहा है, यानी कि उसकी शोभा एकदम निराली है, वहाँ से चमक आ जाएगा। छवि, उसकी छवि एकदम सब लोगों में उसकी छवि अलग दिखाई दे रही है क्योंकि उसने फेयर एंड लवली लगा रखी है, ठीक है। तो वहाँ से आप याद कर सकते हैं। आभा, तेज और ओज, ओज भी उसके चेहरे से ओज निकल रहा है, कहते नहीं बड़ा ओजवान चेहरा था, यानी कि उसके चेहरे में बड़ा ओज निकल रहा था, तेज निकल रहा था, प्रकाश निकल रहा था। तो यहाँ से आप याद कर सकते हैं चमक के इतने सारे पर्यायवाची, ठीक है। तो चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने आ रहा है, महत्वपूर्ण प्रश्नों की ये सीरीज मिशन20/20। प्रश्न नंबर 16 है, उत्कर्ष का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? ऑप्शन ए है चंचला, ऑप्शन बी है खंजर, ऑप्शन सी है अभ्युदय और ऑप्शन डी है कलघोष। तो बताइए कि उत्कर्ष का पर्यायवाची कौन सा है, ठीक है। आइए देखते हैं कौन सा है आपसे पूछा गया है, तो इसका आंसर है सी, यानी कि जो अभ्युदय शब्द है वो आपका उत्कर्ष का पर्यायवाची है। तो आइए पूरी जानकारी देख लेते हैं उत्कर्ष शब्द के बारे में। तो देखिए, उत्कर्ष का सही पर्यायवाची अभ्युदय है। इसके अन्य पर्यायवाची हैं उन्नति, उन्मेष, उत्थान, आरोह, चढ़ाव, उत्क्रमण और उठाव। ये आपके उत्कर्ष के पर्यायवाची होते हैं, ठीक है। तो याद कैसे करेंगे हम? देखिए उन्नति, अगर आपकी उन्नति होगी तो आप कहाँ जाएंगे? उत्कर्ष की ओर जाएंगे, यानी कि ऊपर की ओर जाएंगे। उत्थान का भी अर्थ सेम टू सेम है, यानी कि आपका उत्थान होगा तो आप कहाँ जाएंगे? ऊपर की ओर जाएंगे। उन्नति हो गया, उन्मेष हो गया। अगर आपकी उन्नति होगी तो आपके अंदर एकदम बड़ा ही मेष पर बड़ा ही प्रसन्नता आपके अंदर आएगी, तो भी क्या होता है? आपका उन्मेष हो जाता है। आरोह का अर्थ ही होता है आगे बढ़ना, यानी कि उत्कर्ष की ओर जाना। चढ़ाव का अर्थ होता है ऊपर चढ़ना, यानी कि उत्कर्ष की ओर जाना। उत्क्रमण का अर्थ है ऊपर की ओर जाना, उत्क्रमणीय क्रिया आपने सुनी हुई होगी, आगे की ओर बढ़ना तो आपका उत्क्रमण हो जाता है। और उठाव का तो सेम यही अर्थ होता ही है कि उठाव मतलब किसी चीज़ को उठाना, यानी कि उत्कर्ष की ओर किसी चीज़ को ले जाना। तो इतने सारे आपको पर्यायवाची याद हो गए उत्कर्ष के। उम्मीद करते हैं आपको ये क्लास पसंद आ रही होगी। अगर आपको ये क्लास पसंद आ रही हो तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा इस क्लास के बारे में अपना फीडबैक। और अगर आप कमेंट नहीं करते हो तो कम से कम लाइक के बटन पर जरूर प्रेस कर दीजिएगा। और कम से कम पाँच दोस्तों को आपको जोड़ना है हमारे चैनल से, ठीक है। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगती है तो पाँच लोगों को शेयर कीजिए, पाँच लोगों को बताइए कि कुछ अलग चाहिए तो Success Junction पर आइए। झरना का पर्यायवाची कौन सा नहीं है आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए है जलप्रपात, ऑप्शन बी है प्रस्त्रवण, ऑप्शन सी है पिकबंधु और ऑप्शन डी है उत्स। तो बताइए कि झरना का पर्यायवाची कौन सा नहीं है। आइए देखते हैं इसका आंसर। इसका आंसर है सी, यानी कि झरना का पर्यायवाची पिकबंधु नहीं होता है। पिकबंधु कौन सा शब्द है, कुछ आपको याद आ रहा है? हमने आपको एक बार कराया भी है पिछली कक्षाओं में, बड़े ट्रिक के साथ आपको याद कराया था कि पिकबंधु कौन सा शब्द होता है। तो एक बार हम आपको रिवाइज करा देंगे, आप बिल्कुल डोंट वरी रहिए। तो देखिए पिकबंधु शब्द यहाँ पर अलग है और पूरी जानकारी जानते हैं इस प्रश्न के बारे में। देखिए पिकबंधु जो है ना वो आम का पर्यायवाची होता है। हमने कैसे याद कराया था आपको, कोयल जो है वो आपका जो है आम जरूर खाती है और कोयल का एक पर्यायवाची क्या होता है, पिक होता है। अभी जस्ट पढ़ा कर क्या आए हैं कि कोयल आपके बैकग्राउंड में रहेगी तो आप क्या करेंगे, पिक खींचेंगे, ठीक है। तो ऐसे याद कर सकते हैं। तो पिक बंधु यानी कि आम को जरूर खाएगी कोयल, तो पिक बंधु कौन होता है, आम होता है। और बाकी के सभी जो हैं वो आपके क्या हैं, झरने के पर्यायवाची होते हैं, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको प्रश्न समझ में आ रहे होंगे। तो अब समझ में आ रहे हैं तो अभी जाइए, सामने लाइक का बटन जो दिख रहा है उसको प्रेस कर दीजिए, लाइक की संख्या बढ़ा दीजिए। प्रश्न नंबर 18 आपके सामने आ रहा है, निम्नलिखित में से कृतज्ञ का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो ऑप्शन ए है आभारी, ऑप्शन बी है उपकृत, ऑप्शन सी है आज्ञाकारी और ऑप्शन डी है अनुग्रहित। तो बताइए कि कौन सा कृतज्ञ का पर्यायवाची नहीं है। तो आइए देखते हैं, इसका आंसर है सी, यानी कि आज्ञाकारी शब्द जो है वो कृतज्ञ का पर्यायवाची नहीं है। तो आइए पूरी जानकारी लेते हैं इस प्रश्न के बारे में। देखिए कृतज्ञ का पर्यायवाची आज्ञाकारी नहीं होता है। कृतज्ञ के अन्य पर्यायवाची कौन से हैं? आभारी, उपकृत, अनुग्रहित, कृतार्थ। ये आपके कृतज्ञ के पर्यायवाची होते हैं। कृतज्ञ का अर्थ क्या है? तो उपकार को मानने वाला जो होता है वो आपका कृतज्ञ कहलाता है। तो देखिए आज्ञाकारी शब्द आपका इससे कॉन्टैक्ट क्यों नहीं रखता है, तो हम देखो आपको बताते हैं। मान लीजिए आपने किसी पर उपकार कर दिया, तो आपने उपकार किया है तो ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप ऐसा थोड़ी है कि आप उसको कहने लगेंगे, आज्ञा देने लगेंगे जाओ ये करके आओ, जाओ वो करके आओ, आज्ञा थोड़ी देने लगेंगे। तो आज्ञाकारी शब्द जो है वो बिल्कुल भी यहाँ पर मैच नहीं करता है आपके इस शब्द के साथ में। और एक बात और आपको हम बता दें, अगर आप किसी के ऊपर उपकार करते हैं तो अगर किसी के ऊपर आप उपकार कर रहे हैं तो उसकी आंखों की तरफ मत देखिए। मान लीजिए आ, कोई आपसे भिक्षा मांगता है और आपने उसको कुछ पैसे दिए, तो आप उसकी तरफ आंखों की तरफ मत देखिए। इससे क्या होता है कि उसको ये लगता है कि ये हमारे ऊपर मतलब कोई एहसान कर रहे हैं, लेकिन आप एहसान तो नहीं कर रहे थे, आप तो केवल उपकार कर रहे थे, उसकी मदद कर रहे थे। तो अगर आप किसी की मदद कर रहे हैं तो उसकी आंखों की तरफ मत देखिए, ठीक है, नहीं तो उसको ये लगेगा कि ये हमारे ऊपर जो है एहसान कर रहे हैं, ठीक है। तो आगे से ध्यान रखिएगा, अगर आप किसी की मदद करते हैं और वो आपकी तरफ आशा भरी निगाहों से देखता है तो आप उसकी तरफ आंखें इस तरह से मत घुमाइए कि आप उसके ऊपर एहसान कर रहे हैं, ठीक है। आगे से आप ध्यान रखेंगे, उम्मीद करते हैं। तो चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो प्रश्न नंबर अगला आपके सामने आ रहा है प्रश्न नंबर 19। तो देखिए पार्वती का पर्यायवाची कौन सा है, ये आपसे पूछा गया है। बहुत कंफ्यूज करेगा आपको, लेकिन हम आपको याद करा देंगे, बिल्कुल डोंट वरी रहिए। ऑप्शन ए है रमा, ऑप्शन बी है पद्मा, ऑप्शन सी है शैलसुता और ऑप्शन डी है जीवनपति। तो बताइए पर्यायवाची कौन सा होगा पार्वती का। आइए देखते हैं इसका आंसर।
आंसर है सी, यानी कि शैलसुता जो है वो पर्यायवाची है, सही बिल्कुल। किसका? पार्वती का। तो देखिए पर पार्वती के पर्यायवाची हैं शैलसुता, अन्य पर्यायवाची हैं शिवा, अंबिका, रुद्राणी और मृणाली। तो देखिए शैलसुता जो है वो एक मतलब शैल की पुत्री है, यानी कि पर्वत की पुत्री है आपकी कौन? पार्वती, इसलिए उनका एक, एक नाम पार्वती भी है, ठीक है। तो शैलसुता, क्योंकि पर्वत को हम शैल कहते हैं, आपको पिछली वीडियो में हमने बताया भी था कि पर्वत के पर्यायवाची जो एक शैल भी होता है, कैसे, जैसे आग्नेय शैल बोलते हैं तो वहाँ से आप याद कर सकते हैं पर्वत का पर्यायवाची क्या होता है, शैल होता है। आपको कहीं भी पर्यायवाची अगर टकराता है जो आपने पहले पढ़ लिया तो एक बार रिवाइज, तुरंत रिवाइज कर लीजिए, तुरंत उस टॉपिक पर जाइए कि हमने कौन सा कीवर्ड बताया था और उस कीवर्ड के साथ से सारे के सारे आपके पर्यायवाची जो प्रीवियस वीडियो हमने बताए हैं तुरंत आपके दिमाग के सामने घूम जाएंगे। यही फ़ायदा है कीवर्ड्स के साथ में पर्यायवाची को याद करने का, ठीक है। अन्य पर्यायवाची है शिवा, तो शिव की पत्नी है तो शिवा। अंबिका, अंबिका उनका एक प्रसिद्ध नाम है अंबा जी का, तो अंबिका है, ठीक है। रुद्राणी, रुद्र की पत्नी है तो रुद्राणी, रुद्र किसको कहते हैं? भगवान शिव को कहते हैं। मृडानी यानी कि जो इस मृड भी जो है आपका शिव का ही एक नाम होता है, तो मृडानी कौन हो गई? आपकी पार्वती माता हो गई मृडानी, ठीक है। तो ये आपके पर्यायवाची बहुत ही महत्वपूर्ण है, कीवर्ड की सहायता से आपको याद करना है। जैसे पंडित की पत्नी पंडितानी होती है, वैसे रुद्र भगवान की पत्नी रुद्राणी हो गई, तो ऐसे भी आप याद कर सकते हैं। अपनी अपनी ट्रिक है, आप तो आप तुरंत आपके दिमाग में ट्रिक आ सकती है, आप बैठे बैठे ट्रिक बना सकते हैं, बैठे बैठे कीवर्ड्स अपने स्वयं बना सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये कीवर्ड्स आपको पसंद आ रहे होंगे। पसंद आ रहे हो तो अपने दोस्तों को जरूर बताइएगा। प्रश्न नंबर 20 आपके सामने आ रहा है, चंदन का पर्यायवाची कौन सा है? ऑप्शन ए है कल्पवृक्ष, ऑप्शन बी है पवन सुत, ऑप्शन सी है मलयज और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए जो चंदन का वृक्ष होता है उसके लिए पर्यायवाची कौन सा होगा? तो आइए देख लेते हैं इसका आंसर। इसका आंसर है सी, यानी कि मलयज शब्द जो है वो चंदन का सही पर्यायवाची है। तो आइए पूरी जानकारी लेते हैं इस प्रश्न के बारे में। इसका डिस्क्रिप्टिव नीचे दिया हुआ है, तो आइए देख लेते हैं। जी हाँ, चंदन का पर्यायवाची मलयज है। इसके अन्य पर्यायवाची हैं दिव्यगंध, मलय और हरिगंध। तो हरिगंध तो आप ये तात्पर्य लगा सकते हैं कि भगवान हरि को चंदन की गंध बहुत पसंद है, चंदन की खुशबू बहुत पसंद है, तो इसलिए इसका एक पर्यायवाची हरिगंध हो जाएगा, आप ऐसे याद कर सकते हैं, ठीक है। मलय यानी कि जो चंदन है, हर कोई चाहता है कि उसके शरीर पर चंदन मला जाए, मला जाए तो कहाँ मला जाए? शरीर पे मला जाए, तो मलय आप चंदन याद कर सकते हैं। आपने जो एक गीत है मलयज शीतलाम, ठीक है, तो चंदन को लगाने से आपको शीतलता मिलती है, तो वहाँ से आप याद कर सकते हैं मलयज शीतलाम। तो शीतलता कहाँ से मिलेगी? जब आप मलयज को अपने शरीर में लगाएंगे। तो मलयज जो है आपका किसका पर्यायवाची है? चंदन का पर्यायवाची है। दिव्य गंध, इतनी अच्छी खुशबू निकलती है कि एकदम दिव्य प्रकार की खुशबू निकलती है, बड़ी ही खूबसूरत, बहुत ही अच्छी खुशबू निकलती है, मन एकदम दिव्य हो जाता है, तो दिव्य गंध आप वहाँ से इसका अर्थ लगा सकते हैं। तो ये थे हमारे 20 महत्वपूर्ण पर्यायवाची। आपको ये पर्यायवाची कैसे लगे, ये कीवर्ड्स आपको कैसे लगे, हमको कमेंट में ज़रूर बताइएगा और लाइक की संख्या इसी के साथ बढ़ा दीजिए और अपने दोस्तों को बताइए कुछ अलग चाहिए तो Success Junction पर आइए। हर चीज़ की क्लास आपको मिल रही है यहाँ पर। इंग्लिश भी हम आपको कीवर्ड की सहायता से याद करा रहे हैं, साइंस भी बहुत अच्छी तरह से आपको याद करा रहे हैं, साथ ही साथ में जीके और जीएस की वीडियो हम लेकर के आए हैं, उसमें करंट अफेयर के साथ में हम आपको जीके और जीएस कंप्लीट करा रहे हैं। तो ऑल इन वन आपको यहाँ पर मिल रहा है Success Junction, मात्र एक प्लेटफॉर्म और बहुत सारे आपको बहुत सारे फ़ायदे। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो इसको शेयर कर दीजिए और जो हमारी इस चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो Success Junction के सामने सब्सक्राइब का बटन दब रहा होगा, दिखाई दे रहा होगा, तो आपको क्या करना है, सब्सक्राइब का बटन दबा देना है। उसके सामने बेल आइकन है, बेल आइकन को दबा देंगे तो क्या होगा कि आपके पास में सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाया करेगी। तो बने रहिए हमारे साथ, Success Junction परिवार के साथ बने रहिए। जल्द ही मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।